Khargosh ko Le gai cheel. एक दिन chidiya aur kauwa कुछ काम से दूसरे जंगल में गए हुए थे। हाथी और खरगोश घर के बाहर खड़े होकर कुछ बातें कर रहे थे। अरे वो देखो, इतना बड़ा पक्षी।
हाँ, लगता है एक चील है।
अरे ये क्या, लगता है वो हमारी तरफ ही आ रही है, भागो। लेकिन चील की स्पीड तो कुछ ज्यादा ही तेज थी। वो भागना शुरू करते कि चील नीचे आई और खरगोश को पकड़कर ले गई। हाथी बचाओ बचाओ! लेकिन हाथी कुछ ना कर पाया। chidiya aur kauwa को बताना, वो मुझे जरूर ढूंढ निकालेंगे। हाथी बेसब्री से chidiya और कौवे का इंतजार कर रहा था और जैसे ही वो आए उसने तुरंत सारी बात उन दोनों को बता दी।
खरगोश ने कहा था कि chidiya aur kauwa मुझे जरूर ढूंढ निकालेंगे। कोई तो वजह होगी कि उसने तुम दोनों का ही नाम लिया।
ये तो बहुत ही बुरा हुआ।
अच्छा ये बताओ, चील खरगोश को किस तरफ लेके गई? हम उसी तरफ ढूंढना चालू करते हैं।
हाथी को जो पता था उसने वो chidiya aur kauwe को बता दिया और वो दोनों हाथी के बताए हुए डायरेक्शन में उड़ने लगे। ऐसे कहाँ ढूंढेंगे हम उसे, वो भी इतने बड़े जंगल में।
ध्यान से देखो, शायद खरगोश ने कोई निशानी छोड़ी हो।
chidiya aur kauwa काफी देर उड़ते रहे, लेकिन कुछ समझ नहीं आया।
थोड़ा नीचे उड़ते हैं, शायद कुछ दिखाई दे।
वो देखो kauwa, नीचे कुछ दाने एक लाइन में गिरे हुए दिख रहे हैं।
अरे हाँ, ये तो चने लग रहे हैं। ऐसा तो नहीं कि खरगोश के हाथ में चने हो और वो उसे गिराता हुआ गया हो।
चलो इन दानों को फॉलो करते हैं। वाकई वो दाने एक लाइन में चले जा रहे थे और फिर अचानक से एक जगह जाकर खत्म हो गए। कहीं ऐसा तो नहीं कि खरगोश के चने यहाँ जाकर खत्म हो गए हो?
या फिर वो कहीं यहीं कहीं तो नहीं।
chidiya aur kauwa छानबीन में लग गए, लेकिन खरगोश तो कहीं नहीं दिखा।
खरगोश खरगोश, क्या तुम यहाँ हो?
खरगोश खरगोश!
अरे दोस्तों, मैं इस गुफा में हूँ। चिड़िया और कौवे ने देखा कि उनके पीछे एक बड़ा सा पत्थर पड़ा था। वो असल में एक पत्थर नहीं बल्कि एक बड़ी गुफा थी।
अरे कहाँ है इस गुफा का मुंह? वो देखो ऊपर, वहाँ है मेरे ख्याल से गुफा का मुंह।
चिड़िया और कौवा ऊपर पहुंच गए और वहां एक छोटी सी खिड़की थी। उन्होंने खिड़की से झांका और उन्हें दिख गया उनका दोस्त खरगोश। खरगोश! श्श्श, चिल्लाओ मत, चील यहाँ किसी भी वक्त आ सकती है। अब मेरी बात ध्यान से सुनो। तुम एक मजबूत डंडी ढूंढो जिसका एक एक कोना तुम दोनों अपनी चोंच में दबा लेना। बीच में मैं उस डंडे को पकड़ लूंगा और फिर हम तीनों उड़कर यहाँ से चले जाएंगे।
चिड़िया, क्या तुम वजन उठा पाओगी?
हाँ हाँ, इतनी भी छोटी नहीं हूँ मैं। चिड़िया और कौवा जंगल में से एक मजबूत डंडी ढूंढकर ले आए और लग गए खरगोश को बचाने में। देखो, मुझे गिरा मत देना और गलती से मुंह मत खोलना बोलने के लिए, वरना हो जाएगा काम। जैसा उन्होंने प्लान किया था, खरगोश डंडी पर लटक गया और चिड़िया और kauwa ले गए खरगोश को उस गुफा से बहुत दूर अपने घर। अरे धीरे उड़ो, मैं गिर जाऊंगा। आ! तो देखा बच्चों, एक बार फिर खरगोश ने पकड़े जाने पर भी सूझबूझ से काम लिया और अपनी दोस्तों की मदद से चील के चंगुल से बच गया। कहानी अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कर देना और नई नई कहानियाँ सुनने के लिए सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। बाय।